ये देखते हैं हम लोग कि जो Rasa Dhatu है उसका एक इंपॉर्टेंट श्लोक है जो कि आपको लर्न करना है तो आप कर सकते हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपने लर्न किया और Rasa Dhatu आया, आपने ये श्लोक लिखा तो आपका एक अच्छा इंप्रेशन जाएगा। श्लोक का मीनिंग क्या है कि तत्र रस मतलब रस वो है कि जो गतो धातु, गत मतलब होता है, गतो मतलब होता है स्पीड, गति, गति ये शब्द से बना हुआ है। ये गति मतलब होता है स्पीड, बोलते हैं ना इस चीज की गति ये है, इस गाड़ी की गति ये है, रफ्तार, स्पीड। कोई भी हम लोग गाड़ी चलाते हैं, train, aeroplane, bike, motorcycle, car, उसका एक स्पीड होता है, उसको बोलते हैं गति। वो क्या है उसका गतो मतलब उसका स्पीड, जो speed in the sense movement हो रहा है, जो उसका बहाव हो रहा है, जो उसका चलन हो रहा है, लोकोमोशन हो रहा है, डिसलोकेशन हो रहा है, उसको बोलते हैं हम लोग Rasa Dhatu. अहरह, ये शब्द बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अहरह इस शब्द का मतलब होता है कि चौबीस घंटे एक दिन। अह अह मतलब होता है चौबीस घंटे, अहरह मतलब एक घंटे, एक दिन के अंदर, एक चौबीस घंटे के अंदर जो भी मतलब जो भी चीज चौबीस घंटे घूमती रहती है, गति में रहती है, स्पीड में रहती है, उसको बोलते हैं इति अतो रस, उसको बोलते हैं हम लोग रस। जो भी चीज चौबीस घंटे गति में रहती है, जो चौबीस घंटे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जो हमेशा घूमते रहता है, उसको बोलते हैं Rasa Dhatu. ये था उसका Nirukti. हम लोगों ने देखा गति निरंतर घूमती रहती है लगातार चौबीस घंटे। रस एक परिचालित गतिशील तरल तरल धातु है, यानी लिक्विड धातु है। Rasa Dhatu सप्त धातुओं में प्रथम है, यानी इसको ही बोलते हैं हम लोग फर्स्ट धातु। जो हमारे बॉडी के अंदर सप्त धातु है, बिल्डिंग ब्लॉक्स है, स्ट्रक्चरल यूनिट है, उनके अंदर जो सबसे पहला धातु बनता है जो वो है Rasa Dhatu. अब उस Rasa Dhatu का हम लोग देखेंगे स्थान। उसका ये श्लोक है, अगर आपको लर्न करना है तो आप लर्न कीजिए, नहीं तो इसको आप जस्ट समझ के लीजिए। तस्य च हृदयं स्थानं स हृदयात् चतुर्विंशति धमनीः अनुप्रविश्य ऊर्ध्वगा दश दश च अधोगामिन्यः चतस्तिर्यगाः कृत्स्न शरीरम अहरह तर्पयति। इसको जो मैंने श्लोक को ब्रेक डाउन करके पढ़ा है, आपको भी बिल्कुल वैसा ही पढ़ना है, नहीं तो आपको कुछ भी श्लोक समझ में नहीं आएगा। श्लोक समझ में नहीं आएगा तो आपको ये टॉपिक क्लियर नहीं हो पाएगा।
मेरे साथ में आप इसको ब्रेक करके जी पढ़िए। तस्य च हृदयम स्थानम, मतलब उसको बोलेंगे, उसका स्थान क्या है? हृदय स्थानम। रस का, Rasa Dhatu का स्थान क्या है? हृदय है। सहृदयात, हृदय के अंदर भी क्या है? चतुर्विंशति धमन्यः। यहां तक हो गया अपना एक पार्ट। चतुर्विंशति मतलब होता है आयुर्वेदा के अंदर ट्वेंटी फोर, चतुर मतलब चार, विंशति मतलब बीस, चौबीस, चौबीस क्या है? धमनी, ट्वेंटी फोर धमनी है। अनुप्रविश्य, जो हृदय से क्या होते हैं? अनुप्रविश्य होते हैं, अनु हृदय से बाहर निकलते हैं, वो उसके भी डिवीजन बताए गए इस चौबीस के। इस चौबीस का जो डिवीजन है वो है दस दस चार। दस है ऊर्ध्वग मतलब ऊपर की ओर जाने वाले, दस है अधो मतलब लोअर साइड में जाने वाले, दस है तिर्यक मतलब उसका जो डायरेक्शन रहेगा वो ऑब्लिक रहेगा। हम लोग समझने के लिए समझने के लिए एक डायग्राम देखते हैं कि चौबीस धमनियां हमारे शरीर के अंदर कैसे होती है। ऐसा बताया गया है कि ये बॉडी है, इसके अंदर जो हार्ट है, डायग्राम बहुत ही अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी आप समझने की कोशिश कीजिए। ये जो हृदय है ये किसका स्थान है? ये है Rasa Dhatu का स्थान। ये किसी का तो दिल है, भर गया है, कोई तो इस दिल के अंदर आके रहता है, देखिए भर गया पूरा। इसके अंदर से आयुर्वेदा में बताया गया है कि चौबीस धमनी निकलती है। तो चौबीस धमनी का क्लासिफिकेशन कैसा किया गया है कि दस तो ऊपर की ओर है अपर साइड में, दस है लोअर साइड में। मैं इसके लिए अलग आ, कलर यूज कर लेता हूँ। ये जो हार्ट था, हार्ट में से दस ऊपर की साइड में गया अपर, दस हो गया लोअर साइड में, और हार्ट से ही ऑब्लिकली चार निकल गए, चार धमनी, ये हो गए चार ऑब्लिक तिर्यक धमनी। कितने हो गए? दस, चार और वापस दस, ये हो गए ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर चतुर्विंशति धमनी, चौबीस धमनी होती है। इसके बाद में क्या आ जाता है?
ऊर्ध्वगा दश मतलब ऊपर की ओर दस है, ऊर्ध्वगा दस, दस च अधोगामिन्यः, दस क्या है, अधोगामी है। चत्वारस्य तिर्यगः मतलब चार है वो क्या है, तिर्यक है यानी ऑब्लिक है। इसके आगे का श्लोक है कृत्स्नम शरीरम अहरह तर्पयति, मतलब कृत्स्न मतलब हमेशा, होल बॉडी, कृत्स्न मतलब होल, शरीर मतलब बॉडी, जो पूरे का पूरे शरीर के अंदर अहरह मतलब दिन रात चौबीस घंटे, चौबीस घंटे क्या होता है, बहते रहता है, तर्पण करते रहता है हृदय का, हमारे पूरे बॉडी का, होल बॉडी का चौबीस घंटे जो तर्पण करता है। समझ में आ गया? इस पूरे श्लोक का मतलब ऐसा है कि जो Rasa Dhatu है उसका स्थान हृदय बताया गया है। हृदय से चौबीस धमनियां निकलती है, उनमें से दस जो ऊपर की ओर है, दस नीचे की ओर है और चार तिर्यक है। समझ में आ गया? और ये चौबीस के चौबीस धमनियां कृष्ण शरीर मतलब होल बॉडी का क्या करती है, चौबीस घंटे तर्पण करती है। अब इसके आगे वाला जो हम लोग पढ़ेंगे वो है संगठन और स्वरूप।